Hey guys, this is Preeti, welcome back to my channel बिस्तर से उठतें जाती है, तो गर जाती है, उसे एहसास होता है, उसके लेक्स पारलाइस्ट है, helplessly जमीन पर परी रहती है बिचारी, चिला चिला कर मदद बुलाती है, शायद उसके आवाज से ही एक लेड़ी आकर हाजिर होती है उसके सामने, बहुती प्यार से उसे सम्हा जालती है, फिर से बिस्तर पर सुला देती है, कहती है, इस लगी का नाम रोज है, और वो उसकी मा है, डोडीन रोज का एक एक एकसिडन्ट हुआ था, करीबन दू महेने पहले, तब से वो कुमा में थी, डोडीन खुद एक डॉक्टर है, इसलिए उन्होंने रोज को घर पर रखना ही ठीक समझा, यह सोच कर कि जब उसका सेंस लॉट आएगा, तब फेमिलिया स्टावंटिंग्स पर रहने से उसकी रिकवरी जल्दी होगी, रोज, जब उनसे कहती है उससे कुछ याद नहीं आ रहा, उसकी मा हैरान नहीं होती, मसल में रोज का एक बहुत भिहानक एकसिडन्ट हुआ था, उसके लेक्स के साथ साथ थोड़ा बहुत ब्रेन इंजियोरी भी हुए थी, ऐसे मे temporary memory loss तो आहम बात है, लेकिन उसे चिंदा कहने की कोई ज़रूरत नहीं, धीरे धीरे उसे सब याद आ जाएगा, उसकी मा है ना उसके साथ, उनके बात उसे रोज शान तो हो जाती है, मगर completely tension free नहीं हो पाती, पता नहीं क्यों, उससे बहुत अजीब लग रहा था, इस अग बात है कि वो खुद को भी पहचार नहीं पा रही थी, ऐसे में डोडियन के बात उपर भरोसा करने के सिवा, उसके पास ओचारा ही क्या है, रात होती ही, उसे खाना खिला कर दवाई दे कर डोडियन निकल जाती है, साथ में एक pen killer injection भी लगाती है, जबकि रोज को कहीं कोई दर नहीं हो रहा था, और दे रात एक हाथसा होता है, एक आवास से उसके नीद तूट जाती है, उसे फील होता है कमरे में कोई है, वो आवास भी लगाती है, मगर कोई response नहीं करता, और फिर अचानक से ही कहीं से डोडिन आ जाती है, वो अंधीरे में बेट के एक कॉर पर वो कोई जबाब भी नहीं देती, इग्नोर कर जाती है सवाल को, रोस बहुत कोशिश कर रही थे अपने यादों को वापस लाने की, उसे कुछ विशन्स तो दिख रहे थे सपने की तरह, मगर उन्हें जोड नहीं पा रही थी वो, especially वो एक्सिडेंट वाली रात, क्या ह हुआ था उसके साथ, डोडिन को भी ये चानना था, एक पॉइंट वा तो वो रोस पर चिलाने लगती है, रोस नोटिस करती है, उनका पिहेवियर कभी-कभी बहुत हिस्टेरिक हो जाता है, कभी अगर कुछ पसंद ना आ है, तो पागलों की तरह रियक्ट करती है वो, तो कभी रोस पर कुछ जाधा ही प्यार आता है उन्हें, जैसे एक तिन नल से पानी बहता ही जा रहा था, गुंदों के अवाज से वो बहुत ही जाधा इरिटेट हो रही थी, गुस्से में उसका चहरा ही बदल चुका था, और दूसरे दिन रोस के एक छोटी सी गलती पर वो पर हाथ उठाती है, मगर अगली पर में उनका गुस्ता शांत हो जाता है और वो माफी भी मांग लेती है, बिल्कुल किसी बच्चे की तरह ख्याल रख रही थी वो रोस का, मगर उसके पूछे के सवालों का जबाब नहीं दे रही थी, बस उतना ही कह रही थी, जितना उन् दोस्त कौन है, उससे कोई मिलने क्यों नहीं आता, उसका फोन कहां पर है, जोरीन काफी अजीब जबाब देती है, कहती है, उससे हॉस्पिटल से कोई फोन नहीं मिला, शायद वो एक्सिरेंट में ही घराब हो गया होगा, और वो नहीं चाहती, रोज किसी दोस्त से करें, इससे उसके रेकवरी पर असर पर सकता है, उसे किसी भी तरह के स्ट्रेस से दूर है नहीं होगा, लेकिन हाँ, कल कोई आ रहा है उससे मिलने, उसके फियोंसे ये जेमी, उससे मिलका ज़रूर रोस को अच्छा लगीगा, उसका इंगेजमेंट हो चुका है, रोस को त वो लोग एक दूसरे से बहुत साथा प्यार करते थे, जेमी तो इससाथ हॉस्पिटल में भी था उसके साथ, रोस काफी अपसेट हो जाती है, उससे जेमी याद नहीं, मतलब उसके दिमाग से चार साल के सारे के सारे मिमरीस डिलीट हो चुके है, और पता नहीं क्या क्या वो जेमी से अपने परिवार के भारी में जानी के कोशिश करती है, मगर जेमी कहता है, एकसिदेंट से पहले वो कभी डोरीन से नहीं मिला, रोस ने कभी मिलवाई ही नहीं, लेकिन क्यों? इसका जवाब डोरीन खुद ही देती है, कहती है, रोस हमेशा से एक फ्री स्प्रि उनका कोई कांटाक्ट नहीं रहा, फाइनली एकसिदेंट के कारण वो लोग फिर से मिल पाए, नहीं तो शायद आज भी वो लोग एक दूसरे से खवा ही रहते, रोस इन में से किसी भी हाथ से को याद नहीं कर पा रही थी, इवन जोरीन जब उसे उनकी चालूट पिक्च पीर की तरह, कुछ चहरे, कुछ बाते, एक घर, लेकिन वो कौन है, वो रोस को याद नहीं आता, एक दिन वो जेमी से कह दी है उसके दोस्तों को कॉल करने के लिए, उसे याद तो नहीं मगर उससे बात करके शायद उसे कुछ याद आजाए, लेकिन दोरीन को इसमें भी प्रॉब्लिम थी, वो जेमी को रोक देती है और आगे कुछ ऐसा कहने से स्ट्रिकली मना करती है, रोस और फोर्स नहीं करती, शायद दोरीन ठीक कह रही है, उसे रेस लेना चाहिए, वक्त के साथ साथ सब ठ्वीक हो जाएगा, लेकिन अंदर ही अंदर जो खाली पन वो फ लेकिन उसके जाने के बाद रोस फिर से अकेली पर जाती थी, अपने मां से उसका रिष्टा अभी भी ठीक नहीं हुआ था क्योंकि वो से समझ नहीं पा रही थी, रोस ने नोटिस किया है, वो हर रात उसके कमरे में आकर बैठी रहती है, वो तजीब तरह के ख्रीपी गान होना हो, उनके बरताफ नॉर्मल तो नहीं है, कुछ तो चुपा रही है वो, एक दिन वो नोटिस करती है, डोरीन अपने कमरे के शल्फ को हमेशा लॉक्ट रखती है, सिर्फ कुछ बहुत इंपोर्टन है वहाँ पर, या फिर कुछ बहुत सक्रेटिव, रोस डिसाइड करत जाती है, पहले तो बहुत मुश्किल से क्रॉल करते हुए, अपने विल्चेर तक जा पहुचती है, उसके बाद घुस जाती है उस कमरे में, फोर्चुनेटले उसका तरीका काम भी कर जाता है, उस क्लिप से ही ड्रोयर्स खुल जाती है, और अंदर से रोस को मिलता है एक फ वो कहती है, उसके मानी उसे कॉल किया था एक्सिडेंट की खबर देने, मगर जब उसने रोस से मिलने की बाद की, उन्होंने डिरेक्ली मना कर दिया, और उसके बाद कभी कॉंटाक भी नहीं की, रोस को ये भी पता चलता है, कि उसका एक्सिडेंट दो मेहने पहले नहीं, अल्मोस्ट चार मेहने पहले हुआ था, और कुछ पता चलता, इससे पहले उसका फोन आफ हो जाता है, चार्ज खतम हो चुका था, रोस जल्दी से चार्जर को ढूनने लगती है, मगर तब तक डोड़ी इन घर पहुँच चुके थी, उसे गारी के अवास सुना देती है, और यहीं बड़ चीज़े कंप्लिकेटेड होने लगती है, उस रूम से इस रूम में आना तो आसान था, मगर लोटना नहीं, बीच में एक स्टेप चो था, जिससे उसके चेर के विल्स बार बार टगरा रही थी, रोस बहुत कुशिश करके भी उसे पार नहीं कर पाती, औ अगर वो दिखाती नहीं, डोडीन आती है तो बहुत ही प्यार से इसे वेल्कम करती है, लेकिन डोडीन भी कमचलाक नहीं, रोस के विल्चेर को अपनी कमरे में देखकर उससे शक होता है, वो उससे पूछती भी है, अगर रोस डिनाई करती है, बहुत ही इनोसेंस अफेस बाल बाल बची थी वो, लेकिन इतना कुछ करके भी कोई फायदा नहीं हुआ, क्योंकि यह चार्जर इस फोन का था ही नहीं, मतलब उससे फिर से एक बार उस रूम में जाना ही होगा, वो मौके की तलाश करने लगती है, एक दिन रोस कायते से डोडीन को बाजार भेज दे अंदर किसी के कपरे थे, जिस पर खून लगा था, और साथ में कार कीज भी परे थे, रोस को तुरंट हैसास हो जाता है, यह उसके है, लेकिन इन्हें यहाँ पर ऐसे छुपाय क्यों गये है, रोस यह सब सोचने में इतनी बजी हो जाती है, कि उसे ख्याल ही नहीं रहता, क एकसिज़न्ट के रात, रोस के साथ उसके गारी में और भी कोई था, जिसका खून हुआ था, उसका दोश रोस पर लग सकता था, जो जो जोड़ी नहीं चाहती थी, तो जब उन्हें पता चला, उन्होंने सबसे पहले पुलिस से भी पहले इन चुज़ों को अपने पास छ जाकर भी नहीं, उपर से उसे रात एक बहुत अजीब सपना आता है उसे, वो देखती है बरसात की रात है और वो अपने गारी में कहीं जा रही है, उसे घर भी दिखता है और घर के अंदर एक औरत भी जिससे वो मा बुला रही थी, उन पर किसे ने हमला किया था, जो इस अपने फोन को चार्च में बिठाती है और फिर अपना इन्वेस्टिगेशन जारी रखती है, उसके बेट साइट टेबल पर एक फोटो फ्रेम था, जब रोज उससे फोटो निकाल कर देखती है तो बिल्कुल हैरान रह जाती है, इस फोटो को फोल्ट किया गया था, ए इस उसे भी वो फोटो दिखाती है और कहती है उन्हें पुलिस को फोन करना चाहिए, उसे लगता है यह उसकी मॉम नहीं है, कुछ बाते भी कन्फेशन क्रेट कर रहे थी, जैसे रोज को बता गया था उसके गारी का एक्सिज़न्ट हुआ था, लेकिन जेमी कहता है उसके जारी तो बाहर पार्ग्ठ है, सही सलामत, एक्सिज़न्ट तो बस उसका हुआ था, हिटन जरन, एकलिस उसे तो वहीं बता आ गया है, इन बातों को सुनकर रोज और जाधा गन्फियूस्ट हो जाती है, उसे समझने आ रहा था उसे क्या करना चाहिए, तब भी डोडीन जे क्लारा को तो हमेशा से लगता था कि उन्हें खुद एक डॉक्टर की जरूरत है, उनका दिमाग ठीक नहीं है, उपर से जब वो जेमी के जिकर करती है, रोस को एक और जटका लगता है, क्लारा उसे साफ साफ बताती है, उसका कोई फ्यॉन्स है तो दूर की बात है, उसका क फोन पर बात करती हुए, उसका चहरा ही बदल चुगा था, उसके एक्सप्रेशन बहुत क्रीपी लग रहे थे, इस बार जब रोस उससे पूछ दी है, एक्सटेन के बाद वो लोग कहां मिले थे, जेमी कहता है इसी घर में, जबकि पहले उसने हॉस्पटल में कहा था, प्रिशा सही एक बेटी चाहिए थी, लेकिन हुआ बेटा, जैमी, लेकिन उन्होंने हार नहीं माना, जब उन्हें पता चला रोस के अपने मा के साथ नहीं जमती, उन्होंने प्लान किया कि उन्हों उसकी मा की जगा ले ली जाये, उसकी मा अल्रिड होर्णरबल थी, किसे को पता भी नहीं चला लेकिन हां उसने अपने बेटी को कौल करके मदद मांगने की कोशिश जरूर की थी कुछ बोल नहीं पाई मगर रोस समझ गए थी कुछ गरबर है जब वो उसरा चेक करने गए उससे पता चला वो डोरीन के घर में हैं और डोरीन के घर जाने पर उस उसके लेक्स भी, डोडीन ने सिर्फ उसके दिमाग को अपने कंट्रोल में कर रखी थी, उसका ये memory loss, लेक्स को फील नहीं कर पाना, ये दोनों ही ड्रक्स का असर है, जो कुछी देर बाद मिठ जाएगा, डोडीन उसे इतने प्यार से रोस्ट चाय पिलाती थी, वो ही तो है culprit, ये सारा खेल उसी का है, उसके hypnosis और medication का जादू, उसने तो रोस के पिता को भी hypnotized कर रखी है, जिससे समय आने पर उनकी memory rewrite करके एक perfect family बनाया जाए, रोस समझने पाती इन से पागलपन का मतलब क्या है, रोस उसे ऐसा mother कभी पे accept नहीं कर पाएगी, अपने सपने में भी लेकिन डोरिन कहती है, ये उसका plan भी नहीं था, बलकि वो रोस के जरीए एक बेटी पाना चाहती है, मतलब उससे pregnant करके उसके बेटी को वो छीन लेगी, इसलिए ही तो उसने जेमी को इंट्रिजूस किया, दोनों को करीब लाने की कोशिश की, लेकिन रोस का दिमाग पूर इसलिए उनका plan फेल कर गया, अभी तो artificial insemination ही एक रास्ता है, तो डोरिन वहीं करती है, जेमी के sperms इंजेक्ट करने की कोशिश करती है, लेकिन रोस ये होने नहीं दिय सकती थी, तो वो fight back करने लगती है, पहले तो एक photo frame से जेमी को मार कर बेहोश कर देती है, उसके बाद जिब डोरिन उसे bathroom पे ले जाकर पानी में टूपो कर मारनी की कोशिश करती है, वो एक tooth brush को घुसा देती है उसके आखों के अंदर, दर्द में वो बेहोश हो जाती है, लेकिन तब तक उधर जेमी का होश लौट चुगा था, अपनी मा के हालत देकर वो रोस पर झपट पर उसका गला दबाकर चोप करके मारनी की कोशिश करता है उसे, रोस उसे रोक नहीं पा रही थी, उतने शक्ती नहीं थी उसके अंदर, ऐसे में उसके पिता उसकी मदद करते हैं, वो इतने देर से सब कुछ देग रहते हैं, मकर hypnotized रहने के कारण कुछ करने ही पाए, लेकिन अभी आखों के सामने अपने बेटी को मरते देख उसने आप पर काबू कर लिया और एक ट्रे से जेमी के माते पर वार करके उसे बेहोश कर दिया, यहीं मौका था, रोस भागने की कोशिश करती है, क्लारा बस आती ही होगी, वो जैसे तैसे अपने वेलशेर पे जाके गिरने से सबसे जादा भयानक मौत होती है, मगर रोस भी कम चालाक नहीं, वो गिरती तो है मगर दोडियन को साथ लेकर, ऐस दी रजल्ट चोट दोनों को ही लगती है, दोडियन बेहोश हो चुकी थी, लेकि रोस नहीं, शाय तो से पता था, इस समय अगर उसने हार माल लि थी, किसी तरह खुत को कीच कर बाहर के तरफ ले गए और क्लाना ने उससे बचा लिया, दी एंड, दोस्तों ये कहानी अहें पर एंड हो जाती है, आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, धाएंगे सो मच फूर वाचिंग दिस वीडियो, बहुत ज़ल मिलते एक और नए के तड़ा